बिसमिल्लारह्मालिराहीम असलामालेकाम हम आज हम आपसे क्रेले अब कहा before के बीप का कीमा इंद मुरह भर की सोर्खती जांद को हुआ था अब इसको इसका कीमा बनाना है फिर आप से शेयर करते हैं हाँ जी ये नमक काट भी नील गए अंदर इसके ये नमक के साथ अची तरह दो होके इसको कट लेगाएंगे बाद में हमें कीमा बरे क्रेले बराने के लिए पहले कीमा करना है अदा किलो हमारा ये मीट है तो हम सबसे पहले आदा करेंगे कीमा हाँ जी प्यास सबस मेरे चलह सनद रखा मुट सारी चीज़ें साथ ही डार रहें अंदर हादी मैंने डाल दी है इस किमे के अंदर और हादी दूसरे के अंदर डालूंगे किमाम ने बना लिये तमाम चीज़ें दर डाल के आपि अपराइजी में डाल की जाए अब इसके अदर टमाटर लाप डालती हूं अब नाजी इसके अंदर आप टमाटर डालोंगी और इसको पकने के छोड़ें इसके तरह पाहिए जाए अब बद एक सुरफ म्रेच के तीन चमच लिए मैंने एक चमै नमका क्यूकर चैनलों को भी लगाया और हाफ चमाच जीरा पॉड़र है एक चमै दनीज पॉड़र है और हल्दी पॉडर हम चमच और एक चमच यह कानु मिरेच है हमज ये सारे मसाले अंदर जाएंगे कि में के प्रमसाला हम बिल्कुल एड़ पे डालेंगे अजी तमाटरा ने डाल दिया अगर फड़ासा पानी आउट डालें ताकि कीमा चिकरा गालें तो इसको भूंटेंगे यह यह मैंने ना खाली किये एक लाइन नकाली है बीच की यह देखें कीमा बरना है और यह जो मैंने बीच नकालें यह इन्हाला इनको बीच के साथ मीने उपर उन्हाला फ्राये करने है यो एक पांझेख 1700 और उसके बाद कीमे के अदुर यह पूंडर करने कि अधियमे का पाली बीपस किश्कोने वाला है इसमें गी डाल के पर फ्राइ करते हैं इसमें पाइल डाल के इसको बुंगे के लिए चिकरा बुंगने है अब चुला बंकरते हैं कि आरे चिल्पा भी सारा फ्राई हो गया और अब दीची यह चुला बंकर दिये और इधर यह किमारी सिस्कोर है अब इसमें यह बखली डालें इंट आज जी हमने अंदर बढ़ा फ्राइब किया था मैंने करेले को पर से चलका उतरा हो मैंने बनाया तरह डाल दिया अदर तो अब निक्स करते हैं इसको अब ठंडा करके करेले बरते क्योंकि कीमा भी मैंने बून लिया है यह देखे बिल अब अब यह तेल हमारा घरम हो गया अब हम इसमें प्रेले रखने लगया अब आज प्राइब करने के लिए मासला इस तरह हमने इसको बांता है ना कि यह फुल निक्स करते हैं अजी यह मैंने बाकी जो पड़े थे वो भी डालती है अंदर तो अब यह फ्राई हो गए और यह देखें यह फ्राई हो चुके हैं अजी इसी तरीके से बनाए इंशाला बहुत मज़े के बनेंगे लाइ करें शेयर करें दौब में याद रखें नाफीज